हमारे हिवाले इंगोद में और्गेनिक फार्मिंग पूरे विश्व के लिए बहुत बड़ी संभावना वाली जगा में देखता हूँ सिक्किम छोटा सा प्रदेश है छे साथ लाग की आबादी है लेकिन बारा पंदरा लाग टूरिश आते हैं और वहां जाने आने के रास्तों की भी कठिनाई है हवाई अड़ा भी नहीं है अब मैं बना रहा हूँ बन जाय का कोई समय में उसके बाहुजिब भी इतनी बात्रा में टूरिस्ट आते हैं सिकीम ने पूरा राच्य और्गेनिक बनाया है दस बारा साल तक लगा था अंत्वराष्टिय मानतों के साथ उन्हों ने काम किया सारे हिमाले की गोद में केमिकल फर्टिलाइजर से मुक्ति सारे हिमाले इन राच्यों में दवाईयों से छुट्टी बनस्पति के दवाईयां खेत के अंदर दवाईयों का छंटकाव बन अगर दस बानों साल धैरियों से काम करें तो जीस हमारी पैदावर से एक उर्पिया मिलता है दुनिया आपको एक डॉलर देने के लिए तैयार हो जाएगी यह और्गेनिक फार्मिंग की ताकत होती है कि मैं उत्तराखन को अंजिमंत्र देता हूं ऊतराखन की सरकार को आawa करता हूं कि बिड़ा उठाइए उत्तराखन को और्गिनिक परान का सपना ले करके चलें 2022 का लक्ष हो और अभी से काम लगेए सटीफाय करने में सायद दस साल लग जाएगे उसके नियम होते हैं लेकिन अगर एक बार ताय कर ले कि इस लोगों की जन जागुरती राएंगे चीज़े बढ़ लेंगे अब कल्पना कर सकते हैं आज पुरी दुनिया होलिस्ट्रीक हेल्थ केर की और चली रही है और तब जाकर के केमिकल की दुनिया से दूर हमारे खेत उत्पादन को ले जाएंगे तो हम मानवजाद के कितनी बड़ी सेवा करेंगे हैं हमालाई की ये ताकत इसको मिजा आगे बढ़ाना है